Hello guys, once again welcome back to my channel Messy Paper by K S. तो आज के video में हम बात करने वाले हैं कि still life में क्या-क्या मटेरियल का यूज़ होता है और जब आप still life exam देने जाएं तो आपको क्या-क्या मटेरियल लेके जाना है उसकी मैं बात करूंगी। तो सबसे पहले जो सबसे इम्पॉर्टेंट होता है कि आप still life में जो मटेरियल लेके जाएंगे, पहले यहाँ पे मैं बता दूँ कि आपको सबसे पहले एक बोर्ड लेके जाना है, खुद का बोर्ड होना चाहिए और ए थ्री साइज़ का बोर्ड होना चाहिए। यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये ए थ्री साइज़ का बोर्ड है, ठीक है, ये पूरा ए थ्री साइज़ का बोर्ड है और आपको यही इतने ही बड़े ए थ्री साइज़ के पेपर मिलेंगे। एक जो कॉटेज सीड होता है उनका वन, उसका वन फोर्थ पेपर आपको एग्ज़ाम में मिलेगा still life करने के लिए, सेम ऐसा। और इसीलिए इसके लिए आपको ए थ्री साइज़ का बोर्ड ले लेना है ताकि आपका पेपर अच्छे से इसमें आ जाएगा। तो आपको इस तरह का एक बोर्ड ले लेना है फर्स्ट। सेकेंड आते हैं पेंसिल, मोस्ट इम्पॉर्टेंट कि आपको पेंसिल कौन-कौन सा यूज़ करना है, ठीक है। तो यहाँ पे वैसे बहुत सारे Pencils रखे हैं मैंने, लेकिन जो सबसे मेन यूज़ होता है, जो आपको हंड्रेड परसेंट लेके ही जाना है, वो है आर्ट लाइन की पेंसिल। ये आर्ट लाइन की पेंसिल पूरी एक शेड सिक्सटी रुपीज़ की आती है। इसमें आपको टू बी से लेके टेन बी तक की पेंसिल मिल जाएगी। इतनी सारी पेंसिल है इसके अंदर, टू बी से लेके टेन बी तक की पेंसिल। तो ये पूरा एक शेड लेके जाएं जब आप एग्ज़ाम देने जाएं तो। इसमें आपको H B, two B, four B, six B, eight B and ten B सारी पेंसिल मिलेगी। तो आप ये एक ले लीजिए, सिक्सटी रुपीज़ ओनली आती है। इसके बाद अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं तो आप और भी पेंसिल यूज़ कर सकते हैं अपने still life के लिए और भी अच्छा करने के लिए। जैसे कि ये स्टेटलर की पेंसिल है, ये काफ़ी कॉस्टली है। अगर आप, कोई ज़रूरी नहीं है, आप उससे भी अगर आप फाइट आर्ट लाइन से काम कर पा रहे हैं तो ठीक है, अगर नहीं कर पा रहे हैं तो आप ये पेंसिल यूज़ कर सकते हैं। फेवर कैस्टल की है, six seventy five rupees pen, six seventy five six pencil रहती है इसके अंतर्गत और जिसका दाम है, मैंने का पहले भी यूज़ कर रखा है इस पेंसिल को, तो इसीलिए थोड़ी छोटे-छोटे हो गए पेंसिल छीलने के दौरान। तो हाँ, आप ये पेंसिल का यूज़ कर सकते हैं अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं तो, कोई बहुत ज़रूरी नहीं है, लेकिन हाँ अफोर्ड कर सकते हैं तो आप ज़रूर यूज़ कीजिए। सिक्स सेवेंटी फाइव की एक पूरा, आ, ये सेट आता है, छः पेंसिल का सेट है ये, तो आप ये पेंसिल यूज़ कर सकते हैं। साथ ही आप फेवर कैस्टल का भी पेंसिल का यूज़ कर सकते हैं। फेवर कैस्टल की पेंसिल बहुत अच्छी होती है गाइस, ठीक है। आर्ट लाइन के बाद अगर मुझे कोई पेंसिल पसंद आती है, चीप एंड बेस्ट, मतलब कम दाम की होती है फेवर कैस्टल की, ब्लैक कलर की पेंसिल आती है। फिलहाल मेरे पास है नहीं तो मैं दिखा नहीं पा रही हूँ। तो एक जैसे कि आर्ट लाइन की तो पेंसिल होगी, उसके बाद अगर आप ले सके तो फेवर कैस्टल के लिए वो भी सिक्स सिक्सटी रुपीज़ में पूरी शेट आ जाती है। आर्ट लाइन इतना ही दाम रहता है उसका भी, तो फेवर कैस्टल पेंसिल का यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद स्टेटलर की पेंसिल मैं आपको दिखा ही दी हूँ। उसके बाद आप ये पेंसिल यूज़ कर सकते हैं, ये बहुत अच्छी पेंसिल है, ग्रेफाइट की है, ठीक है।
क्रिएटा कलर की ये पेंसिल है, बहुत अच्छी है। आ, मुझे नाइन्टी रुपीज़ की एक पेंसिल पड़ी थी। ये सिर्फ ग्रेफाइट बेस्ड पेंसिल है, ओनली ग्रेफाइट। आपको शेड करने के लिए, जैसे ज़्यादा बड़े एरिया में शेड करना है या बैकग्राउंड में डेफरी शेड करना है तो ये बहुत इजी रहेगा शेड करने के लिए। तो हाँ, अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं तो ये भी पेंसिल यूज़ कर सकते हैं। लेकिन जो मेन है आपका आर्ट लाइन, नहीं तो फेबर कैस्टल की पेंसिल हंड्रेड परसेंट ले जाए। साथ में मैकेनिकल पेंसिल ले जाना बिल्कुल भी ना भूलें। मैकेनिकल पेंसिल ज़रूर ले जाए, क्योंकि मैकेनिकल पेंसिल का क्या होता है कि छिलना नहीं पड़ता और आप 45 डिग्री का शेड करोगे तो ईजिली आपको मतलब इतनी मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप शेड कर लोगे। देखिए यहाँ पे मेरे पास दो मैकेनिकल पेंसिल है, एक आर्ट लाइन की मैकेनिकल पेंसिल है जो ज़्यादा महंगी नहीं है, ओनली फिफ्टीन रुपीज़ की आती है, पंद्रह रुपये की एक पेंसिल आती है आर्ट लाइन की। और यहाँ पे है एक स्टेटलर की पेंसिल है मुझे मेरे पास जीरो पॉइंट सेवन। ये आर्ट लाइन की जो पेंसिल है वो जीरो पॉइंट फाइव की है, अगर आपको दिख रहा हो तो ये जीरो पॉइंट फाइव एक थोड़ा ब्लर दिख रहा होगा इस मैं बता ही दे रही हूँ कि ये आर्ट लाइन की पेंसिल है जो जीरो पॉइंट फाइव है, ठीक है। तो या तो आप आर्ट लाइन की जीरो पॉइंट फाइव पेंसिल ये भी ले सकते हैं। और स्टेटलर की पेंसिल ये मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद आई जब मैं यूज़ की थी, ये जीरो पॉइंट सेवन लिया है मैंने। ये फिफ्टी फाइव की एक पेंसिल पड़ी है, ठीक है। ये पंद्रह की एक है और ये फिफ्टी फाइव की है। तो स्टिल लाइफ में मैं सजेस्ट करूँगी कि आप इस पेंसिल को, ये पेंसिल आप ज़रूर लेके जाएँ, ताकि ये फोर्टी फाइव डिग्री शेड करने में आपको ईजी पड़ेगा जब आप काम करोगे तो। छिलना नहीं पड़ता मेनली बार बार। और आप लोग बार बार पूछते हैं कि क्या मैं मैं चारकोल पेंसिल का यूज़ कर सकता हूँ still life drawing में, तो हाँ बिल्कुल यूज़ कर सकते हैं। और चारकोल पेंसिल ये रहा, आप इस कैमलिन का चारकोल पेंसिल यूज़ कर सकते हैं, बहुत महंगा नहीं है ये पेंसिल। फिफ्टी फाइव का सेट है, ठीक है। फिफ्टी फाइव की तीन आ, तीन पेंसिल है, एक हार्ड, मीडियम, सॉफ्ट। और जो सबसे ज़्यादा यूज़ जो इस तीन पेंसिल में होता है, जो सबसे अच्छा पेंसिल है वो सॉफ्ट है। सॉफ्ट पेंसिल सबसे ज़्यादा यूज़ होता है, हार्ड और मीडियम बहुत कम यूज़ होता है। तो सॉफ्ट पेंसिल तो अगर सिंगल भी मिल रहा है तो सॉफ्ट पेंसिल आप ले सकते हैं, क्योंकि इसका ये बहुत स्मूथ काम भी करता है जब आप काम कीजिएगा तो बहुत ही हल्का, मतलब बहुत सही रहता है ये सॉफ्ट पेंसिल, तो आप इसका यूज़ कर सकते हो। तो हाँ, आप चारकोल पेंसिल का भी यूज़ कर सकते हैं अपने still life drawing में। तो अगर आप करना चाहें तो आप ले जा सकते हो, ना करना चाहे तो आप नहीं भी ले जाएं। इट्स ये पूरी आप पे डिपेंड करती है, ठीक है, आप करना चाहते हो कि नहीं। लेकिन जो मेन रहा जो मैंने बताया पेंसिल में, आर्ट लाइन की पेंसिल या तो फेबर कैस्टल की पेंसिल, और हाँ मैकेनिकल पेंसिल, या तो स्टेटलर के ले लीजिए, या तो अगर आपके पास मैं अफोर्ड नहीं कर पा रहे स्टेटलर का फिफ्टी फाइव का, तो आप आर्ट लाइन का ले लीजिए। मात्र पंद्रह रुपये की आती है, बहुत सस्ती है।
तो ये रहा पेंसिल जो आपको लेके जाना है। अब आते हैं इरेज़र। इरेज़र करने के लिए क्या, कौन सा इरेज़र लेके जाए, तो यहाँ पे मेरे पास दो इरेज़र है और दोनों ही बहुत अच्छा इरेज़र है, मतलब मैंने यूज़ किया है, एक्सपीरियंस से मैं बता रही हूँ। एक तो निडेबल इरेज़र, ये तो मैं हर बार कहती हूँ कि हाँ ये इरेज़र तो आप रखिए अपने still life drawing के लिए, बहुत ही ज़्यादा अच्छा ड्रॉ, बहुत ही ज़्यादा अच्छा इरेज़र है ये। अभी मैं आधा यूज़ कर चुकी हूँ तो मेरे पास आधा ही बचा है ये। ये ऐसे प्लास्टिक में रैप करके मिलता है। और जो इरेज़र मेरे पास है वो है फेवर कैस्टल की, ठीक है। और जिसका प्राइस है मैं बता दूँ, ये फिफ्टी फाइव की एक है, फिफ्टी फाइव की एक आई है फेवर कैस्टल की। फेवर कैस्टल की भी ले सकते हैं, स्टेटलर की भी आती है, पचास रुपये के आसपास की आती है, आप स्टेटलर का भी ले सकते हैं। और ये है निडे निडेबल इरेजर, आप इसको जितना निकालो इस तरीके से ये निकलता जाएगा और इसको ऐसे राउंड करके जो शेप देना चाहे उस शेप को देकर, वो शेप दे करके आप इसका यूज़ कीजिए। जहाँ पे आपको लाइट करना है, डार्क हो गया है पेंसिल का शेड, तो आप इसको ऐसे करके, मैंने एक वीडियो में भी आपको इसका यूज़ करके बताया है कि इसका यूज़ कैसे करना है, मैंने एक वीडियो में भी बताया, तो मैं आ, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक डाल दूँगी, आप देख लीजिएगा कि इसका यूज़ कैसे करना है। और मैं वैसे करते रहती हूँ हर ड्राइंग में, तो आप अगर आप ड्राइंग देखते हैं, ड्राइंग की वीडियोस, तो आपको अंदाज़ा होगा कि हाँ इसका यूज़ कैसे किया जाता है। तो ये इरेज़र हंड्रेड परसेंट ले ले, आपको बहुत हेल्प होगा जब आप still life का एग्ज़ाम देंगे, बहुत ज़्यादा। और इसका ग्रेफाइट हाथ में नहीं लगता बिल्कुल भी, सबसे अच्छी बात ये होती है। और एक और इरेज़र ले ले, डॉम्स की इरेज़र ले ले, ये वाली, ये बहुत अच्छी, मतलब बहुत सॉफ्ट होती है, एकदम कड़ी नहीं होती। मुझे आ, मुझे बहुत पसंद है ये इरेज़र, मैं हमेशा ये इरेज़र का ज़्यादा यूज़ करती हूँ। तो ये डोम्स की मात्र तीन रुपये की एक इरेज़र आती है, ओनली थ्री रुपीज़। तो एक ये इरेज़र ज़रूर ही ले लें, ये दो इरेज़र ले लें, आपका काम हो जाएगा। इसके अलावा आपको कोई भी इरेज़र लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं शार्पनर। अगर आप शार्पनर लेना चाहें तो शार्पनर में मैं ये डॉम्स की शार्पनर यूज़ करती हूँ, कवर वाली, क्योंकि क्या होता है कि छिलने के दौरान ग्रेफाइट हाथ में नहीं लगती, इसी के अंदर रह जाती है। तो अगर आपको शार्प अगर आप शार्पनर यूज़ करते हैं तो मैं सजेस्ट करूँगी कि आप ये डोम्स का ये शार्पनर यूज़ कीजिए। ओनली टेन रुपीज़ की आती है, बिल्कुल महंगी नहीं है। तो टेन रुपीज़ की ये शार्पनर आती है और आपको एक साइड रबर भी मिलेगा इरेज़र। और इरेज़र बहुत ख़राब, मतलब ठीक है, इरेज़र आप इरेज कर सकते हो, इतना भी बुरा इरेज़र नहीं होता है, इसका यूज़ में आ जाता है। तो आप ये इरेज़र भी एक साइड से है, आप एक शार्पनर भी है और ये बहुत अच्छा है, तो आप डोम्स का एक शार्पनर यूज़ कर सकते हो। वैसे तो आप अगर आप पेंसिल साफ करो तो मैं सजेस्ट करूँगी कि स्क्रैपर से कीजिए। स्क्रैपर से बहुत ही पतला नोक नोकीली एकदम छिलाता है। शार्पनर से क्या होता है कि उस तरह का शेप नहीं आ पाता जो आपको स्क्रैपर से शेप मिलेगा पेंसिल का छीलने के दौरान। तो अगर आप स्क्रैपर का यूज़ करते हैं तो बहुत ही अच्छी बात है और मैं कहूँगी भी कि स्क्रैपर का यूज़ कीजिए। लेकिन हाँ, अगर बहुत कोई होता है कि स्क्रैपर का यूज़ नहीं कर पाते, नहीं छिल पाते, तो अगर नहीं कर पा रहे तो आप डोम्स का ये शार्पनर ले सकते हैं, ठीक है। मैं यूज़ करती हूँ अपने drawing में जहाँ लगता है, क्योंकि four H B pencil, two B pencil, four B pencil, ठीक है, H B, two B, four B और थोड़ा बहुत सिक्स बी। ये क्या होता है कि शार्पनर से यूज़ करने के दौरान उसका जो लीड है वो टूटता नहीं है, लेकिन वही आप एट बी और टेन बी यूज़ शार्पनर से छिलोगे तो उसका लीड टूटने लगता है, तो उस दौरान आपको स्क्रैपर की ज़रूरत पड़ती है। तो हाँ, तब आप स्क्रैपर का यूज़ कर सकते हैं और चाहो तो आप सारे पेंसिल को भी स्क्रैपर से छिल सकते हो, तो आप पे डिपेंड करता है, तो आप ये यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट आते हैं, और मेरे पास दो इरेजर है, चाहो तो आप ये ले सकते हो और नहीं भी ले सकते हो, ठीक है। मेन तो जो इरेजर था मैंने बता दिया, ये तो है एक मोनोटोम्बो ज़ीरो इरेजर, काफ़ी महंगा इरेजर है ये, टू फिफ्टी की पड़ी थी जब मैंने ऑनलाइन मंगाई थी इसे। ये इरेजर आप लोग अगर देखे होगे तो मोनोटोम्बो ज़ीरो इरेजर, इसमें रिफिल रहता है, ऐसे निकालते जाइए रिफिल निकलता जाएगा। ये पतले एरियाज़ को हाईलाइट करने के लिए, देखते होगे आप जब still life करते होगे तो बहुत सारे पतले एरियाज़ होते हैं, छोटे छोटे एरियाज़ होते हैं जिसको हाईलाइट करना होता है, तो आप इससे हाईलाइट कर सकते हो। अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं तो लीजिए, नहीं तो कोई बात नहीं, आप निडेवल इरेजर से भी अच्छे से हाईलाइट कर सकते हैं पतले पतले एरियाज़ को, ज़रूरी नहीं है, लेकिन हाँ आपके पास है, आप अफोर्ड कर पा रहे हो तो लेना। और एक मेरा और एक पेंसिल है मेरे पास, फेबर कैस्टल की पेंसिल है, ठीक है, ये भी पेंसिल इरेजर है, ठीक ठाक पेंसिल है, बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं कहूँगी मैं, मुझे यूज़ करके बहुत ज़्यादा तो मज़ा नहीं आया, पर हाँ ठीक ठाक कह सकते हैं। और ये पेंसिल का प्राइस पड़ा है वन ट्वेंटी के आसपास पड़ा है ये पेंसिल, तो अगर आप लेना चाहो तो ले सकते हो। और उसके बाद आप ये लेके ज़रूर जाएं, ठीक है, पेंसिल स्टैंड ये वाला लेके, अगर आपकी पेंसिल छोटी हो गई है तो आप इसमें पेंसिल लगा के आप इजली काम कर सकते हो, तो आप ये ले लेना एक। उसके बाद बात आती है सेलो टेप, अगर आपको चिपकाना है तो आप कौन सा सेलो टेप, क्योंकि पेपर को फिक्स करने के लिए जब still life drawing करोगे तो थोड़ा सा पेपर को फिक्स करने के लिए कि पेपर आपके बोर्ड से खिसके ना, तो या तो आप पेपर टेप का यूज़ कर लीजिए, मोस्टली लोग पेपर टेप का यूज़ करते हैं और ये थोड़ा कॉस्टली आता है, या तो आप ये प्लास्टिक वाले टेप का भी यूज़ कर सकते हो, ये थोड़ा सस्ता पड़ता है, ठीक है। लेकिन अगर आप सजेस्ट करूँगी मैं तो अगर आप यही टेप का यूज़ करें तो ज़्यादा अच्छा है पेपर टेप का। तो ये हो गया टेप जो आपको यूज़ करना है। नेक्स्ट आते हैं कि जब मैंने बताया है आप लोगों को कि still life drawing में आप मर्ज विथ शेड करें, तो मर्ज करने के लिए ग्रेफाइट बताया है, तो हाँ आप थोड़ा सा किसी में ग्रेफाइट कलेक्ट करके किसी डिब्बे में, ठीक है, जैसे कि यहाँ पे मैंने कलेक्ट किया हुआ है, थोड़ा सा ग्रेफाइट है यहाँ पे, इसी तरह आप किसी में डिब्बे में कलेक्ट करके ग्रेफाइट ले जा सकते हैं ताकि आप आराम से लगाएं। और हाँ उसके साथ साथ आप दो ब्रश रख लें, मेरे पास दो साइज़ की ब्रश है, ठीक है। एक ब्रश है टू टू नंबर की ब्रश है और एक है सिक्स नंबर की, ये ऑयल की फ्ले, फ्लेट ब्रश है, ठीक है। ऐसे तो इसकी स्टम्प ब्रश भी आता है, लेकिन बहुत मुश्किल है मिलना, मतलब जल्दी मार्केट में मिलता नहीं है, तो मैं तो फ़िलहाल यही ब्रश का यूज़ करती हूँ। आप देख सकते हो, आप ऑयल कलर की ब्रश मांगिएगा सिक्स बी और टू बी तो आपको मिल जाएगा। तो आप ये ब्रश जाके ले सकते हैं और एक टू बी का ले लीजिएगा, एक सिक्स बी का ले लीजिएगा, ताकि पतले एरियाज़ के लिए आप टू बी यूज़ कीजिए और बड़े एरियाज़ के लिए सिक्स बी यूज़ कीजिए। और मैंने आपको बताया है कि ब्रश का ग्रेफाइट के साथ कैसे यूज़ करना है। देन आप कॉटन ले लीजिएगा, कॉटन भी बहुत ज़रूर, कॉटन भी मर्ज करने के लिए बहुत ही हेल्पफुल होता है। और मैंने कहा था अभी वीडियो में कि जब आप ब्रश का यूज़ करें, ब्रश से आप जब ग्रेफाइट लगा लें तो इसके बाद एक बार कॉटन का यूज़ करके ग्रेफाइट को मिक्स करें ताकि और सॉफ्ट हो जाएगा। तो हाँ, साथ में आप कॉटन ज़रूर रख लीजिएगा। और यहाँ पे साथ ही मैंने यहाँ पे ब्लंट स्टम्प भी दिखाया, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी तो नहीं है, लेकिन अगर आप लेना चाहो, क्योंकि ब्लंट स्टम्प से भी स्मूथ होता है, ठीक है। किसी वीडियो में मैं दिखाऊंगी कि ब्लंट स्टम्प का यूज़ किया कैसे जाता है। तो फिलहाल अगर जिनको पता है कि यूज़ कैसे किया जाता है और आप चाहते हो ले जाना तो आप ले जा सकते हो, कोई मना नहीं किया जाएगा एग्ज़ाम में। जितना भी मटेरियल मैंने दिखाया है, कोई भी मटेरियल आपको एग्ज़ाम में ले जाने के लिए मना नहीं किया जाएगा। और साथ ही आप चाहो तो आप स्केल भी ले आ सकते हो, क्योंकि entrance exam में ना स्केल भी अलाउ होता है, तो आप चाहो तो आप स्केल भी लेके जा सकते हो, मना नहीं किया जाता। क्योंकि कमेंट में बहुत बार आते हैं कि मैम, क्योंकि यूजुअली drawing में स्केल का यूज़ होता नहीं है, तो बहुत बार कमेंट में आते हैं क्या मैम स्केल का यूज़, स्केल ले जा सकते हैं, अलाउ होता है कि नहीं होता है। तो अब तक जहाँ तक मैंने जाना कि DU हो जाए, चाहे विश्व बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी हो जाए, चाहे शांति निकेतन हो जाए, चाहे चाहे लखनऊ यूनिवर्सिटी हो जाए, बहुत लोगों ने दिया है जो मेरे कांटेक्ट में है और वो लोग स्केल लेके जाते हैं और मना नहीं किया जाता है, ठीक है। तो जो भी मटेरियल मैंने आज आप लोगों को बताया है वो सारे मटेरियल आपको entrance exam में ले जाने के लिए मना बिल्कुल नहीं किया जाएगा। तो आप ये सब मटेरियल लेके जाए। और जो बता दिया है कि जो मेन मेन है, जैसे कि फिर से एक बार रिपीट कर दूँ, आठ लाइन की पेंसिल या तो फेबर कैस्टल की पेंसिल, पेंसिल में अगर आप ले जाना चाहे तो पक्का हंड्रेड परसेंट ले जाए। इरेजर में नीडेबल इरेजर, एक डोम्स का इरेजर रख ले और एक स्कैपर रख ले, डोम्स का शार्पनर रख ले, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। साथ ही आप एक सेलो टेप जो पेपर का पेपर टेप है वो रख ले, प्लस ग्रेफाइट आप कलेक्ट करके ले जाए, कॉटन ले जाए, स्केल ले जाए। तो ये सारी चीज़ें जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जिनके पास अगर कुछ ना भी है तो इतना चीज़ तो आपको ले जाना ही ले जाना है, अगर नहीं ले जाएंगे तो फिर दिक्कत हो सकती है। तो इतनी चीज़ ले जानी है। अगर आप अफोर्ड कर सकते तो और सभी मटेरियल मैंने दिखाया था, परचेज कर पा रहे हो तो आप वो भी लेके जाएँ। और पेपर का साइज़ दिखा दिया है, ए थ्री साइज़ आता है still life के एग्ज़ाम में, ए थ्री साइज़ का पेपर रहता है। आप प्रैक्टिस भी कर रहे हैं तो ए थ्री साइज़ के पेपर पे ही still life की प्रैक्टिस करें। और ए थ्री साइज़ का एक बोर्ड खरीद ले, बोर्ड आपको एग्ज़ाम में नहीं मिलेगा, एग्ज़ाम में सिर्फ पेपर मिलता है, मैं बता दूं, स्टिल लाइफ के एग्ज़ाम में या कंपोजिशन के एग्ज़ाम में आपको सिर्फ पेपर मिलेगा, बाकी कुछ भी नहीं मिलेगा। तो सारा चीज़ आपको मटेरियल खुद लेके जाना है। तो आज तो मैंने आपको स्टिल लाइफ पे बताया था कि क्या-क्या मटेरियल लेके जाना है। नेक्स्ट वीडियो में आपको मैं वाटर कलर पे भी, कंपोजिशन पे भी बताऊंगी, कंपोजिशन में किस किस मटेरियल का यूज़ होगा एग्ज़ाम में, आपको क्या-क्या मटेरियल लेके जाना है एग्ज़ाम में, वो भी मैं बताऊंगी, पर वो नेक्स्ट वीडियो में। तो आज की वीडियो में इतने ही गाइस। आई होप आपको आज का वीडियो पसंद आया हो, तो please like comment and share ज़रूर कीजिएगा। और चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ गाइस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए प्लीज़। अगर आप देखते हैं तो अच्छा लग रहा है तो एक सब्सक्राइब ज़रूर, एक चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को क्लिक कर लीजिए ताकि आपको मेरी वीडियोस के सारे नोटिफिकेशन बैक टू बैक मिलते रहें। तो चलिए फिर मिलती हूँ मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में नई कंटेंट के साथ। अपना ख्याल रखें, नमस्ते।